अवन पवित्र नवरात्री की आप सभी को सुब कामने वीडियो में देखेंगे कलस इस्थापना की सही विधी और साती नारियल का मुख किस दिशा की ओर होना चाहिए इस वीडियो में करके दिखाऊंगी विशेष जानकारी वीडियो में है ध्यान से सुनिएगा और अंत त कहा जाता है जब कलस इस्थापन किसी भी पूजा में होता है तो यह देवी देवताओं के लिए विशेष इस्थान होता है इसमें वरुन देवता हमारे इस्ट पित्र देवी देवता जिनका भी हम उस समय ध्यान करते हैं आवाहन करते हैं इसमें वहवास करते हैं और यह स तरह से आप सभी को से रख लेना है साथ ही जो भी माताराणी की प्रतिमा विग्रह स्वरूप है वह भी आप इराजमान कर लिजी इससे पहले मैंने वीडियो बताया है कौन से सामगरी प्रियोग में होगी और साथी पूजा की विधी क्या रहेगी तो उस वीडियो को आप ज सकते हैं यह एक बार भी लपेट लेंगे तो भी परियापत रहेगा अब जो जल का लोटा है उसमें गंगा जल डाल लीजे और जल डाल लीजे वीडियो काफी लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने यह आपको पहले ही करके प्रक्रिया दिखा रही हो अब जो जल का लोटा है उसमें सबसे पहले आप थोड़ा सा अक्षत समर्पित करें सामगरी के सरोप में हल्दी की गांट समर्पित करें साथी एक रुपे का सिक्का समर्पित करें और साथी पुस्व और दुर्वा समर्पित करें इसमें आप जो है विसेश तोर पर बजार में मिलने वाली सब्त उशधी भी समर्पित कर सकते हैं, कमल गटा भी डाल सकते हैं, आपकी इच्छा सकती सामर्थ है, आप इसमें कितनी विशेश सामगरी बनाकर बहुत श्रेष्ट बना सकती हैं, साधारण सरल तरीके से जो आपके पास सामगरी है, जैसे अक्षद घर में होते ही हैं, और साथी दुरवा, पुष्प, हल्दी की गांट एक रुपे का सिक्का, यह 5 चीज़े भी आप डाल लेंगे, कलश के अंदर तो भी परियाबत रहेगा, ठीक है जी, यह बात हो गई, अब आप सभी को जो मातारानी का दाहिना तरफ है, वहाँ पर चावल से अस्ट दल कमल बनाना होग वह इस तरह से रखेंगे, अपने हाथों की मदद से जादा बड़ा या छोटा जैसा भी आप बनाते हैं, उस स्वरूप में आप यहाँ पर अस्ट दल कमल बना लेंगे, आठ लाइने खीचेंगे, जो कि अस्ट दल कमल की होती हैं, और एक पुस्प के स्वरूप में, अर् से जौरे आप देख पा रहे हैं, इसका अलग से वीडियो है, सूट किया था, तो मैंने यहाँ पर ही रखा हुआ है, तो एक कलश जो आपने जौरे का बरतन लिया है, उसके उपर ही कई भक्तिजन कलश रख देते हैं, वैसे भी आप कर सकते हैं, जौरे अलग से भी रख सक सकते हैं, 5, 7, 11, 21, जितनी आपके संख्या है, आम के पत्ते थोड़ा जल्दी मुर्जा जाते हैं, तो आम का कम ही चुनाव करें, असोग के टाइट पत्ते अगर आप लेते हैं, वैसे जल्दी मुर्जाते नहीं हैं, और 9 दिन तक हरे भरे बने रहते हैं, तो आम, असोग या अन्य जो है, जो सुद्ध पत्ते बताए गए हैं, आम, असोग के अलावा, वह आप ले लिजिएगा, ठीक है जी, यह आपने ले लिए, अब इन में जो आप सभी विसेश तोर पर चंदन और हल्दी या कुम-कुम की तिलक स्वरूप लगाईएगा, बहुत सुन्दर इसके साथ ही आप कलश के अंदर इनहें रख लेंगे, तो उसके बाद आप सभी को क्या करना है, इसके उपर एक पूर्ण बात रखना है, जिसे अकशत रूप में रख सकते हैं, यह हो रख सकते हैं, कुल मिलाकर उसमें अनाज रखने होता हैं, एक प्लेट एक कटोरी आप इसमें आप धानी भी सब्त रख सकते हैं इच्छा आपकी है कोई भी आपको अनाज लेना है और कलश के उपर आपको इस तरह से रख देना है अब इस पूजा में विसेश तोर पर स्रीफल का ही प्रियोग होता है एक दिन की जो छोटी सी पूजा होती है उसमें दीप कलश ल पर रखेंगे अब स्रीफल रखने की प्रिक्रिया है सबसे पहले जो नारियल है अर्था जो स्रीफल है उसे आप बाजार से लाएं जटा वाला नारियल लाएं और उसमें सबसे पहले आप स्वास्तिक बना लें हल्दी और कुमकुम का स्वास्तिक बना लें उसमें अक्ष नारियल को रखने के दो तरीके बताये गए हैं सास्त्रों में एक तो जो नारियल है वह खड़ा रखा जाता है अर्था जो नारियल का मुख है वह उपर की ओर रखा जाता है जैसे मैंने स्क्रीन पर दिखाया है इस तरह से उपर की ओर रखा जाता है कई भक्तिजन जो है ठी पीछे की ओर रखे थोड़ा सा चप्टा सा हिस्सा आता है उसे आप सभी जो है विशेश तवर पर अपनी ओर रखे कई लोग नारियल को उपर की तरफ भी रखते हैं नोकिला हिस्सा तो वह भी सही प्रक्रिया है उसे भी गलत नहीं कहा जा सकता दो तरीके से नारियल रखा जाता है दोनों ही तरीके बिल्कुल सही है एक तो आप सभी खड़ा नारियल रख सकते हैं वह भी उत्तम है बहुत स्रेश्ट जनों इसकी कई उधारन देते हैं सास्त्रों में वर्नित बात कहते हैं वह भी उत्तम है अपनी तरफ नारियल का मुख आपके और होना चाहिए वह भी आप सभी रख सकते हैं वह भी स्रेश्ट प्रक्रिया कही गई है तो दो नियम है कलश में नारियल रखने के वह आप रखिएगा अब कलश का नारियल नौ दिन तक इसी प्रकार से आपको रखना है और इसमें जो है अच्छे पत्ते आप रखेंगे जैसे मैंने सुर भरे रहें तो इस तरह से नौ दिनों में यह सुन्दर प्रक्रिया मानी जाती है कलस स्थापना की और इसके बहुत अच्छे परणाम मिलते हैं भले ही आप खेतरी ज्वारे बोए या ना बोए अखंड दीप लगा पाए या नहीं लगा पाए कोई दिकत नहीं परन तो सकते हैं कई-कई भक्तिजन यह है जो नारियल होता है जो उपर रखा हुआ होता है कलश के इसे कभी तोड़ते ही नहीं है इसे अपने घर की तिजोरी में या व्यापारिस्थल पर या घर के दरवाजे इत्यदी पर रखना भी सुन्दर फलों की प्राक्ति में सहाइक होता कर आप पूर्ण रूप से नौ दिनों की पूजा को अपने संपन कीचेगा कभी ऐसा टेंशन ना करें कि नारियल खराम निकल आया या हम कैसे इसका चुनाव करें तो बड़े सुन्दर प्रेम पूर्वक नारियल आप लेकर आईए कई भक्तिजन यहां पर गोला भी रखत कोई दिक्कत नहीं जैसा है भगवान द्वारा दिया गया है उसे समर्वित करें कई बार यह नारियल खराम निकल आता है चटक जाता है कई बार तो भी टेंशन और चिंता की कोई बात नहीं है नारियल का चटकना खराम निकलना यह बहुत सुपता की रूप में जाना जात झाल झाल